एक लीटर दूध में बनाएँ बहुत सारे रसगुल्ले बिना किसी झंझट के। एक बार में ही आपका रसगुल्ला एकदम परफेक्ट बन करके तैयार होगा। तो मेरे तरीके से बना करके ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो दूध को बॉईल करने के लिए ले लेना है टोप, और मैं यहाँ पे ली हूँ एक लीटर गाय का दूध। आप चाहें तो भैंस का भी दूध ले सकते हैं। गाय के दूध में जो रसगुल्ला होता है बहुत ही स्पॉन्जी बन करके तैयार होता है। तो बस दूध को कर लेना है गरम, सिर्फ इसमें एक उबाल आने दे दूध में। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि दूध में एक उबाल आ चुका है। तो बस अब इसे कलछिल से एकदम अच्छी तरह से चला लेना है। जो दूध के ऊपर जो झाग झाग सा है उसे एकदम दूध में अच्छी तरह से कर लेना है मिक्स, क्योंकि वो मलाई होता है तो अच्छी तरह से दूध में मिला लेना है। तो गैस को कर देना है बंद और इसे पाँच मिनट के लिए होने देना है ठंडा दूध को। तो यहाँ पर पाँच मिनट हो चुका है। तो अभी मैं ले रही हूँ दो चम्मच विनेगर, आप चाहें तो नींबू का रस भी ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पर दो चम्मच विनेगर ली हूँ और दो चम्मच डाल रही हूँ मैं पानी, और इसे कर लेना है मिक्स। और धीरे धीरे करके एक एक चम्मच करके दूध में विनेगर को डाल देना है और हल्के हल्के हाथों से दूध को चला लेना है। जैसे जैसे आप चम्मच से विनेगर डालेंगे वैसे ही हल्के हल्के हाथों से दूध को चला लेना है। कटोरी में जो विनेगर बचा हुआ है इसे भी मैं दूध में डाल देती हूँ और डालने के बाद इसे मैं तुरंत नहीं चलाऊंगी, कुछ सेकंड के लिए रुकूंगी, उसके बाद मैं इसे हिला लूँगी दूध को। तो चम्मच से इस तरह से इसे हल्के हल्के हाथों से हिला लेना है और आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जो दूध है एकदम अच्छी तरह से फट चुका है और Chena हो चुका है अलग। ये देखिए, तो दूध को एकदम आराम से धीरे धीरे चलाते हुए विनेगर डालना है और उसे फाड़ लेना है। तो अब इसे मैं छान लेती हूँ। तो ले लेना है एकदम पतला सा कपड़ा, रुमाल या फिर कोई भी कॉटन का कपड़ा आप साफ ले लें और Chena को निकाल लें। कभी भी आप Chena बना रहे हैं या फिर पनीर बना रहे हैं तो दूध में तुरंत नींबू या फिर विनेगर नहीं डालें। अगर आप तुरंत डाल देंगे तो आपका दूध जो है, जो Chena है वो कड़क हो जाता है, रबड़ के जैसा हो जाता है। तो कुछ सेकंड रुकने के बाद उसके बाद विनेगर या फिर उसमें नींबू ऐड करें। तो यहाँ पर मैं ठंडे पानी से इसे अच्छी तरह से धो लेती हूँ ताकि जो विनेगर का खट्टापन है वो छेने में से अच्छी तरह से निकल जाए। तो अब इसे इस तरह से पकड़ करके जितने भी पानी है छेने के अंदर उसे निचोड़ लेना है। तो इस तरह से मैं इसे निचोड़ लेती हूँ और इसे पूरा नहीं निचोड़ना है, इसको हल्का हल्का सा पानी इसके अंदर होना चाहिए, तभी Chena एकदम परफेक्ट तरीके से बन करके तैयार होगा। तो अब ले लेना है बड़ा सा बर्तन और उसमें Chena को निकाल लेना है। इस छेने में आपको कुछ भी डालने का ज़रूरत नहीं है, ना ही आपको कॉर्नफ्लोर डालने की ज़रूरत है, ना ही इसमें मैदा ऐड करने का ज़रूरत है। तो अब इसे इस तरह से हथेलियों से अच्छी तरह से मसल मसल के रगड़ लेना है सिर्फ दो मिनट के लिए, इसे ज़्यादा नहीं रगड़ना है। अगर आप इसे ज़्यादा टाइम के लिए रगड़ रगड़ करके चिकना करेंगे तो इसमें से निकलेगा घी और Chena आपका जो है अच्छी तरह से नहीं बनेगा।
तो इसे सिर्फ दो मिनट के लिए ही रगड़ना है, सिर्फ हल्का से इसे कर लेना है चिकना, ताकि जो Chena अलग-अलग हो चुका है, खुरदुरा हो चुका था, वो आपस में ज्वाइंट हो जाए। तो इस तरह से मैं इसे रगड़ ली हूँ सिर्फ दो से ढाई मिनट के लिए। तो अब इसमें से छोटा-छोटा सा बना लेना है पेड़ा। एक लीटर दूध में कम से कम सोलह से सत्रह
रसगुल्ला बन करके तैयार हो जाएगा। आप चाहें तो और भी ज़्यादा बना सकते हैं छोटा छोटा।
अब इसे हथेलियों में इस तरह से पहले चपटा करने का, उसके बाद इसे गोल करने का और इस तरह से अपने मनपसंद का कोई भी शेप दे दें, लंबे में या फिर गोल में आप बना सकते हैं। तो इस तरह से पहले अच्छी तरह से हथेलियों में चपटा करें चार से पाँच बार, फिर उसके बाद गोल गोल करें और फिर इसको लंबे में शेप दे दें इस तरह से। तो आपकी मर्ज़ी, आप चाहें तो लंबे में शेप दें इसका या फिर गोल में बना लें। तो इस तरह से मैं इसे बना लेती हूँ। तो यहाँ पर मैं सभी छेने को बना करके तैयार कर ली हूँ। अभी मैं यहाँ पे ले रही हूँ एक कप चीनी और एक लीटर पानी और फिर इसमें डाल देना है तीन छोटी इलायची। इलायची डालने से खुशबू बहुत ही अच्छी आती है। तो आप चाहें तो इलायची का पाउडर भी इसमें ऐड कर सकते हैं या फिर आप इसमें केसर भी डाल सकते हैं। तो बस अभी चीनी को एकदम अच्छी तरह से पिघला लेना है और पानी में एकदम अच्छी तरह से उबाल आने देना है। अगर आपका रसगुल्ला अच्छे से नहीं बन रहा है या फिर आप बनाने की कभी कोशिश किए होंगे बराबर नहीं बनता हो, तो आप कभी भी बर्तन चौड़े मुंह वाला लें और थोड़ा सा गहरा लें ताकि आपका जो रसगुल्ला है अच्छी तरह से उसमें पक जाए। अगर आप छोटा बर्तन लेंगे तो रसगुल्ला जो है आपस में टकराएगा और अच्छे से वो फूलेगा नहीं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पानी में एकदम अच्छी तरह से उबाल आ चुका है और चीनी भी पिघल चुकी है। तो अब इसमें एक एक करके Chena को डाल देना है। तो यहाँ पर मैं गैस को तेज़ पे ही रखूँगी, बिल्कुल भी स्लो नहीं करूँगी। गैस को एकदम तेज़ पे ही रखना है ताकि पानी में एकदम अच्छी तरह से उबाल आए। Chena बनाते समय आपको ध्यान देना है कि आपको गैस को बिल्कुल भी स्लो नहीं करना है। अगर आप गैस को स्लो कर देंगे तो आपका Chena जो है अच्छी तरह से नहीं फूलेगा। तो यहाँ पर कुछ मिनट रुकने का, उसके बाद कलछिल से इसे हल्का सा हल्के हाथों से उलट पुलट कर देने का, ताकि Chena एकदम अच्छी तरह से पक जाए। इसे पकने में सिर्फ पंद्रह से बीस मिनट का ही समय लगता है, ज़्यादा समय नहीं लगता है। और आप यहाँ पे देख सकते हैं कि Chena जो है एकदम बड़ा बड़ा सा हो गया, मतलब कि डबल हो चुका है। जो मैं पेड़ा बनाई थी उसका डबल हो चुका है Chena.
इसे मैं सिर्फ पाँच मिनट के लिए और पकाऊंगी। तो मेरे तरीके से रसगुल्ला बना करके ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आपका जो रसगुल्ला है एक बार में ही एकदम परफेक्ट बन करके तैयार होगा। मैं आपको यहाँ पे दिखा रही हूँ कि कितना ये सॉफ्ट बना हुआ है। ये बहुत ही ये नरम बना हुआ है और ये डबल भी हो चुका है। तो बस गैस को कर देना है बंद और इसे होने देना है अभी ठंडा। Chena का दूध फाड़ने के लिए आप कभी भी दूध को पहले अच्छी तरह से उबाल लें, उसके बाद उसे ठंडा कर लें पाँच मिनट के लिए। उसके बाद उसमें विनेगर या फिर नींबू आप डालें तो आपका जो Chena है एकदम नरम बनेगा। नहीं तो आप एकदम गर्म दूध में विनेगर डालेंगे तो Chena जो है हार्ड बन जाएगा, फिर आपका रसगुल्ला जो है अच्छा नहीं बनेगा।
एक लीटर दूध में मैं इतना सारा रसगुल्ला बना करके तैयार कर ली हूँ। एकदम नरम बन करके रसगुल्ला तैयार हुआ है और आपको मैं तोड़ करके भी दिखाती हूँ। ये देखिए कितना नरम बना हुआ है। अभी ये हल्का हल्का सा गर्म है। जब ये एकदम अच्छी तरह से ठंडा हो जाएगा और इसे चार से पाँच घंटे के लिए इसी सीरे में छोड़ देना है तो आपका रसगुल्ला जो है और भी ज़्यादा सॉफ्ट बन करके तैयार होगा और इसके अंदर जूस भी एकदम अच्छी तरह से चला जाएगा। मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ, ये देखिए कितना सॉफ्ट बना हुआ है ये। तो आप भी मेरे तरीके से एकदम नरम मुलायम रसगुल्ला बना करके ज़रूर ट्राई कीजिएगा।